रोहिच हीटी ने सीजन की तारीव की थी किस सीजन के कौंटेस्टेंट जो है वो वाकरी में जो है स्टांज अबॉर्ल नहीं कर रहे बलकी attempt करने में विश्वास रखते हैं लेकिन क्या यही जस्बा इस बार के खत्रों के खिलाड़ी की कॉंटेस्टेंट पर भारी पढ़ रहा है हमने देखा लगाता सेट से कुछ तस्वीरे वायरल हो रही है जिससे समझ में आ रहा है कि कॉंटेस्टेंट जख्मी हो रही है कनिका की तस्वीर सामने आई थी और आप मैं आपको दिखाती हूँ निशान की तस्वीर ज़ए बलड पूरा उनके पैरों पर गाओ है और निशान के कंदे पर ही पूरा बलड ही तो कहीना कहीं अब ये तस्वीर जो है सामने आ रही है जिसमें उनका दाहिना कंदा लाल हो रखाया है और कई जगा पर घाव नज़र आ रही है दूसरे में उनके पूरे गुटने छिले हुए है और चमड़ी तक निकल चुकी है और इस तरीके से अब फैंस ही कह रही है कि यकीन मानो निशान के जजबे को सलाम है कि इतना सारा होने के बाद भी जो है वो बहुत जादा जो है अपने स्टन्स को कम्प्लीट कर रहे है एक वीडियो है जिसमें को कहते है मुझे तोड़ा जूट भी बोलना पड़ेगा तो मैं इस शो को बहुत इंजॉय कर रहा यह मेरी लाइव का सबसे अच्छा एक्स्पीरियेंस है मैं यहाँ तीम पांच अलग करने आया था लेकिन स्टन्स ने मेरा ही तीम पांच कर दिया है इस शो के बाद मुझे अपना कुछ नया निकालना पड़ेगा क्योंकि तीम पांच मेरे साथ हो गया है तो यह बात जो ह के साथ निख रहे हैं कि वाखे में निशान के जजबे को सलाम है जो इतना जादा है घाव होने के बावजूद इंजर्ड होने के बावजूद स्टन्स कंप्लीट करने में लगे हुए हैं